हेलो दोस्तों, आपने सांप और नेवले की लड़ाई के बारे में तो अवश्य सुना होगा और आप में से काफी लोगों ने इसे देखा भी होगा। इस दौरान दोनों ही घायल हो जाते हैं और दोनों का ही खून बहता है, लेकिन ज्यादातर मामलों में नेवला सांप पर भारी पड़ता है। 95% से ज्यादा टाइम्स सांप की मौत हो जाती है। तो अब सवाल आता है कि आखिर सांप और नेवले की लड़ाई में अगर सांप नेवले को डस ले तो नेवले की मौत क्यों नहीं होती है? लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि हर प्रजाति की सांप के काट लेने के बाद भी नेवले की मौत नहीं होती है तो आपका ऐसा सोचना गलत है, क्योंकि सांपों की कुछ प्रजातियां ऐसी भी होती है जिनके काटने से नेवले की मौत हो सकती है। नेवले के पूरे विश्व में 33 प्रजातियां पाई जाती है और नेवला मैदानी तथा पहाड़ी दोनों ही इलाके में पाया जाता है। छोटा सा दिखने वाला ये नेवला काफी चतुर और फुर्तीला होता है और भारत में भूरे कलर का पाया जाने वाला ये नेवला, इस पर सांप का जहर का असर भी काफी कम होता है। काफी लोग ऐसा भी मानते हैं कि सांपों के डसने से नेवले की मौत तो होती है पर तुरंत नहीं, कुछ घंटे बाद, लेकिन तब तक नेवले सांप को मारकर जंगल में चले जाते हैं, इसलिए उनकी मौत की सच्चाई हमें मालूम नहीं पड़ती। पर ऐसा नहीं होता है। और बता दूं कि सांप अगर नेवले को डस भी ले तो भी 95% से ज्यादा बार नेवले बच जाते हैं, उनकी मौत नहीं होती है। तो अब इसका साइंटिफिक रीजन भी जान लेते हैं। नेवले के शरीर में एक विशेष प्रकार की एसिटोलॉक्लिन रिफ्लेक्स होते हैं, जो सांप के जहर जिसमें मुख्यतः न्यूरोटॉक्सिन होते हैं, लेकिन इस विशेष रिफ्लेक्स की वजह से नेवले के लिए ये रिसेप्टर्स कवच बन जाते हैं। नेवले का डीएनए अल्फा और बीटा ब्लॉकर्स प्रस्तुत करता है, जो जहर के रिसेप्टर्स के साथ बंधने में अप्रभावी होता है और इसीलिए न्यूरोटॉक्सिन विष वाले सांपों के काटने से नेवले की मौत नहीं होती। इन सांपों की प्रजातियों में नाग, करैत, किंग कोबरा या फिर अफ्रीका में पाया जाने वाला सबसे जहरीला सांप ब्लैक माम्बा कुछ मुख्य प्रजातियां होती है। लेकिन बता दूं कि होमोटॉक्सिक विष वाले सांप जैसे रसल वाइपर, सौ स्केल वाइपर या पिट वाइपर के सम्मुख नेवला अक्षम होता है। यानी अगर ये होमोटॉक्सिन वाले सांप नेवले को डस ले तो नेवले के शरीर पर भी होमोटॉक्सिन जहर वाले सांपों का जहर वैसे ही लगता है जैसे दूसरे जानवरों पर लगता है। हालांकि नेवले के शरीर में रिसेप्टर्स होने की वजह से होमोटॉक्सिन जहर में भी उनका शरीर कवच की तरह काम करता है, लेकिन न्यूरोटॉक्सिन जहर के कंपेयर में होमोटॉक्सिन काफी तेजी से नेवले के शरीर पे काम करता है। तो ऐसे में अगर कभी रसल वाइपर या वाइपर की प्रजातियों की कोई जहरीला सांप नेवले को कई बार डस ले तो इससे नेवले की जान भी जाती है। वैसे अगर आप जानना चाहते हैं कि न्यूरोटॉक्सिन और होमोटॉक्सिन जहर में क्या फर्क होता है तो इस टॉपिक पर एक वीडियो का लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में डाल दे रहा हूं। इस वीडियो के बाद आप वो वीडियो भी जरूर चेक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बॉलीवुड न्यूज, मिस्टीरियस फैक्ट्स और ऐसे ही रोचक जानकारियों के ऊपर हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।